हेलो दोस्तों तो आज हमारी six class time and work के ऊपर उम्मीद है आप सभी ने पहली हमारी जो क्लासेज हैं, वीडियो है, वो देखी होंगी और आपको अच्छे से समझ भी आया होगा। आज के जो हमारे टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन होंगे बेटे, वो रुपए के ऊपर होंगे कि रुपए को किस प्रकार से बांटा जाता है। तो आज की क्लास का जो पहला क्वेश्चन है बेटे, पहला क्वेश्चन गिवन है, ए तथा बी किसी काम को क्रमशः तीन और दो दिन में पूरा कर सकते हैं। दोनों एक साथ मिलकर काम को पूरा करते हैं और उनको कुल 150 रुपए मिलते हैं। तो आपको बताना है उस 150 रुपए में से ए का हिस्सा क्या होगा। ऑप्शन है बेटे तीस रुपये, बी ऑप्शन आपका सत्तर रुपये, सी ऑप्शन है आपका साठ रुपये और लास्ट ऑप्शन है आपका पिछहत्तर रुपये। बेटे आपको एक बात ध्यान रखनी है कि पैसा जो बांटा जाता है वो क्षमता के हिसाब से बांटा जाता है, इफिशियंसी के हिसाब से, ना कि नंबर ऑफ डेज के हिसाब से। बेटे इसमें ए करता है किसी काम को तीन दिन में पूरा और बी करता है दो दिन में पूरा। तो सबसे पहले हम वर्क निकालेंगे, कितना आएगा छः, तीन से भाग करेंगे दो और दो से भाग करेंगे तो ए की क्षमता दो हो जाएगी और बी की क्षमता तीन हो जाएगी। अब इनको कुल कितने रुपए मिलते हैं बेटे? 150 मिलते हैं, 150 मिलते हैं। तो 150 को हम कितने भागों में बांटेंगे? पांच भागों में, क्योंकि ए की क्षमता दो है और बी की क्षमता तीन है। तो 150 बटे में पांच आएगा दोनों की क्षमता। मल्टीप्लाई किसका हिस्सा निकालना है? ए का, तो ए की क्षमता को मल्टीपल रख लेंगे, पांच से डिवाइड तीस और तीस दूनी साठ। तो 150 रुपए में से ए का जो हिस्सा होगा वो क्या होगा हमारा साठ रुपए। तो आपको ध्यान रखना है रुपए को हम क्षमता के हिसाब से बांटते हैं। टोटल रुपए आपके 150 है, टोटल क्षमता दोनों की दो और तीन पांच है, पांच से भाग कर देंगे तो आपका एक यूनिट का मान आ जाएगा। ए का हिस्सा पूछा है और ए की क्षमता दो है, तो दो से गुना करने पे ए का मान कितना हो गया साठ रुपए। तो हमारा सी ऑप्शन क्या होगा इसमें सही होगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन।
ए तथा बी किसी कार्य को क्रमशः पंद्रह और दस दिनों में पूरा कर सकते हैं। उन्होंने कार्य को तीस हजार रुपये में पूरा करने का ठेका लिया। ठेके की धनराशि में ए का हिस्सा क्या होगा? तो बेटे आपको बताना है जो टोटल तीस हजार रुपये उन्होंने लिए हैं उसमें से ए का भाग क्या होगा, ये आपको बताना है। इसके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन अठारह हजार रुपये, दूसरा ऑप्शन है आपका साढ़े बारह हजार रुपये, तीसरा ऑप्शन साढ़े सोलह हजार रुपये और लास्ट ऑप्शन है आपका बारह हजार रुपये। तो करते हैं बेटे क्वेश्चन को। ए करता है पूरा पंद्रह दिन में और बी करता है दस में। पंद्रह और दस का एलसीएम बेटे तीस हो जाएगा। पंद्रह दूनी तीस और दस दिया तीस, तो ए की क्षमता दो और बी की क्षमता तीन, दोनों की मिला के कितनी हो जाएगी? पांच। तो टोटल रुपए हैं बेटे तीस हजार। तीस हजार को भाग करेंगे टोटल क्षमता से पांच से। ए का हिस्सा निकालना है तो ए की क्षमता कितनी है? दो, दो से गुना कर देंगे, पांच से भाग करेंगे, पांच छिंग तीस, छह हजार, छह दूनी बारह हजार ए का हिस्सा होगा बेटे। और बी का निकालना है तो यहां से दो को हटा के बी की क्षमता लगा देंगे तीन को, तो कितना आएगा? अठारह हजार। तो ऑप्शन बेटे हमारा बी सही है, बारह हजार रुपए। आसान से क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, ए एक कार्य को बारह दिनों में कर सकता है जबकि बी अकेला उसे पंद्रह दिनों में पूरा कर सकता है। बेटे ए करता है बारह दिन में और बी करता है पंद्रह में। सी की सहायता से वे उस कार्य को पांच दिनों में पूरा कर सकते हैं। यदि ए और बी सी की सहायता लेते हैं बेटे काम पूरा हो जाता है पांच दिन में। उन्हें पूरे कार्य के लिए नौ सौ साठ रुपए दिए गए, तो नौ सौ साठ रुपए में ए का हिस्सा क्या होगा, ए को कितनी राशि मिलेगी, ये आपको बताना है। ऑप्शन है बेटे चार सौ अस्सी, दूसरा ऑप्शन तीन सौ बीस, तीसरा ऑप्शन दो सौ चालीस और लास्ट ऑप्शन आपका चार सौ। बेटे कैसे करोगे? ए करता है बारह में, और बी करता है पंद्रह में। ए बारह में, बी पंद्रह में। सी की सहायता, it means A plus B plus C, तो काम पूरा होता है पाँच दिन में। यदि सी की सहायता ली जाती है तो काम पूरा हो जाता है बेटे पाँच दिन में। एलसीएम निकालेंगे, एलसीएम हो जाएगा साठ, तो बारह से भाग करेंगे, बारह पंजे साठ, पंद्रह चौका साठ, और पाँच से भाग करते हैं बारह पे। तो बेटे ए की क्षमता पाँच निकल के आई है, बी की क्षमता चार है और तीनों की क्षमता बारह है। तो यहाँ से यदि मैं पूछता हूँ सी की क्षमता क्या होगी, बेटे सी की क्षमता होगी बारह माइनस ए और बी को माइनस कर देंगे, बेटे सी की क्षमता कितनी आ जाएगी, तीन आ जाएगी, क्योंकि तीनों की क्षमता बारह है, बारह में से ए और बी की क्षमता को माइनस कर देंगे और ए और बी की क्षमता पांच और चार नौ हो जाती है, बारह में से नौ माइनस सी की क्षमता बेटे तीन होगी। अब कुल रुपए कितने मिलते हैं, नौ सौ साठ। बेटे नौ सौ साठ को भाग करेंगे कितने से, बारह से, तीनों की क्षमता से, है ना। नौ सौ साठ को डिवाइड करेंगे टोटल इफिशियंसी जो तीनों की है, और तीनों की कितनी है, बारह। हिस्सा निकालना है ए का, तो मल्टीप्लाई में ए की इफिशियंसी पांच, बारह अट्ठे छियानवे, अस्सी हो गया, पांच से गुना करते हैं तो चार सौ रुपये। तो चार सौ रुपये क्या होगा बेटे, ए का भाग होगा, और यहाँ पर डी ऑप्शन हमारा सही होगा। क्लियर है। यदि बी का हिस्सा निकालना पड़ता तो बेटे अस्सी में किसकी गुना हो जाती, बी की क्षमता की चार की, तीन सौ बीस आएगा, क्योंकि हमने बारह से भाग करेंगे बेटे अस्सी आएगा, गुना में बी की क्षमता। यदि सी का निकालना है तो अस्सी गुना में सी की क्षमता कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस रुपए। यदि आपको तीनों के हिस्से निकालने ए बी सी, लेकिन आपसे पूछा ए का हिस्सा, तो हमारा डी ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। क्लियर है। तो पेपर में कोई सा भी क्वेश्चन, किसी का भी भाग आपसे पूछा जा सकता है, बी का या सी का या फिर ए का। अगला क्वेश्चन देखो बेटे, ए तथा बी ने किसी कार्य को करने का पैंतालीस सौ रुपए में ठेका लिया, कि ए और बी ने पैंतालीस सौ रुपए में ठेका ले रखा है।
ए अकेला इस कार्य को आठ दिन में और बी अकेला बारह दिन में कर सकता है। तो ए को समय लगता है आठ दिन का और बी को लगता है बारह दिन का। सी की सहायता से उन्होंने यह कार्य चार दिन में पूरा कर लिया। सी की हेल्प से कितने दिन में हो गए बेटे? चार दिन में। तो बताना है उसमें सी का भाग क्या होगा। जो पैंतालीस रुपए का ठेका हुआ था उसमें से सी का हिस्सा क्या है वो आपको बताना है। आपको ऑप्शन गिवन है, तो बनाइए क्या बनता है आंसर। बेटे ए करता है आठ दिन में पूरा और बी करता है बारह में, ए आठ में बी बारह में। सी की सहायता से पूरा होता है चार दिन में। तो सी की सहायता का अर्थ A plus B plus C, तो पूरा हो जाएगा बेटे चार में। एलसीएम की बात करते हैं, चौबीस हो जाएगा, आठ से तीन, बारह से दो और चार से छह। आठ से भाग करेंगे ए की इफिशियंसी तीन होगी, बारह से भाग करेंगे बी की दो होगी और चार से भाग करेंगे तो तीनों की इफिशियंसी बेटे छह होगी। अब आपको सी का भाग निकालना है तो पहले सी की इफिशियंसी चाहिए, तो सी की कितनी आएगी? छह में से माइनस कर देंगे ए और बी को, पांच को माइनस कर देंगे बेटे तो कितना आएगा? एक। तो सी की जो क्षमता है वो कितनी हमारी? एक है। अब टोटल रुपए कितने हमारे? पैंतालीस सौ। तो पैंतालीस सौ को डिवाइड करोगे कितने से? तीनों की क्षमता से, जो कितनी है। सी का हिस्सा निकालना है तो मल्टीप्लाई में सी की वैल्यू एक, तो छह से भाग कर देंगे, छह सत्ते बयालीस, तीन बचेगा, छह पंजे तीस, जीरो, तो सात सौ पचास रुपये हमारा सी का भाग होगा। किसमें से? पैंतालीस सौ। बेटे बी ऑप्शन क्या होगा? सही होगा हमारा। उम्मीद है सबको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। एक बात ध्यान रखना बेटे, यदि ठेका पैंतालीस सौ रुपये में तय हो गया ए और बी का, अब चाहे कितने भी व्यक्ति काम पर लगा ले, अब ठेका वो पैंतालीस सौ में ही रहेगा। ऐसा नहीं है कि व्यक्ति बढ़ा दिए ठेके को बढ़ाओ, ऐसा कुछ नहीं। आगे क्वेश्चन बेटे, ए बी तथा सी किसी काम को पाँच सौ पचास रुपए में करने का ठेका लेते हैं। तो तीनों व्यक्तियों ने मिलकर लिया है पाँच सौ पचास रुपए में ठेका। ए तथा बी को मिलकर सात बटे ग्यारह भाग करना है। बेटे उस काम में से ए और बी को मिलकर कितना करना है? सात बटे ग्यारह। तो आपको बताना है कि सी का भाग क्या होना चाहिए। पाँच सौ पचास रुपए में से सी का हिस्सा आपको बताना है।
ऑप्शन बेटे दो सौ बीस, दो सौ पचास, दो सौ या एक सौ पचास। बेटे ए और बी को मिलके कितना करना है? सात बटे ग्यारह। इसने बोला है कि ए तथा बी को सात बटे ग्यारह भाग करना है। इसका अर्थ क्या हो गया कि काम के टोटल भाग कितने हैं? ग्यारह। काम के बेटे जो हमने कुल भाग करे हैं टोटल पार्ट वो ग्यारह है। और इस ग्यारह में से ए बी को कितने करने हैं? सात करने। तो सी को कितने करने होंगे? ग्यारह माइनस के सात चार। बेटे सात बटे ग्यारह का अर्थ है कि काम के हमने टोटल ग्यारह हिस्से किए हैं, ग्यारह में से सात हिस्से करने हैं ए और बी को मिलके, बाकी जो रह जाता है इट मीन्स ग्यारह में से सात माइनस किया चार रह गया, तो चार भाग किसको करना है? सी को करना है। तो बेटे टोटल रुपए कितने हैं? पाँच सौ पचास। पाँच सौ पचास को भाग कर देंगे टोटल ग्यारह से, काम के जितने हिस्से हैं, सी का हिस्सा बताना है तो मल्टीप्लाई में सी की वैल्यू चार, ग्यारह से भाग किया पचास, पचास गुना में चार दो सौ रुपये। तो पाँच सौ पचास में से दो सौ रुपये किसके होंगे बेटे? सी के होंगे। और यहाँ पर हमारा सी ऑप्शन ही सही होगा। तो ध्यान रखना, यदि काम की वैल्यू फ्रैक्शन में दे रखी है तो नीचे वाली जो वैल्यू होती है वो टोटल मानी जाती है, और ऊपर वाली वैल्यू जो वो कह रहा क्वेश्चन, जैसे इसमें बोला है ए और बी ने मिलकर सात बटे ग्यारह भाग किया, तो इसका अर्थ क्या है? टोटल भाग ग्यारह है, ग्यारह में से सात भाग ए बी ने किया। आगे क्वेश्चन बेटे, ए बी तथा सी को पांच हजार सात सौ पचास रुपए में किसी कार्य को करने का ठेका दिया गया। ए और बी मिलकर उन्नीस बटे तेईस कार्य करते हैं तथा बी और सी मिलकर आठ बटे तेईस कार्य करते हैं, तो बी को कितने रुपए का भुगतान किया गया? कि बी का हिस्सा क्या होगा ये आपको बताना है। इसके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन 630, दूसरा है 250, तीसरा 750 और लास्ट ऑप्शन आपका 1000। बताइए क्या बनने वाला है इसका आंसर।
आइए देखते हैं कैसे करना है अब। बेटे इसमें बोला गया है कि ए और बी मिलकर कितना करते हैं? उन्नीस बटे तेईस। इससे आगे बी और सी मिलकर कितना करते हैं? आठ बटे तेईस। बेटे ए, बी और सी ने मिलकर, तीनों ने मिलकर कोई काम किया है और उस काम के में से ए और बी ने कितना भाग किया है? उन्नीस बटे तेईस और बी सी ने आठ बटे तेईस। तो सबसे पहले पिछले क्वेश्चन में मैंने बताया था नीचे वाली जो वैल्यू होती है टोटल काम को बताती है और काम की दो कंडीशन हमें दे रखी है। तो आपको पहले ये देखना है कि जो नीचे वाली वैल्यू है वो दोनों सेम होनी चाहिए कि काम के जो टोटल हिस्से वो सेम रहेंगे। तो कितने हो गए? तेईस। इस तेईस में से ए बी ने कितना कर दिया? उन्नीस। तो सी का कितना रह गया बेटे? चार भाग होगा। तेईस में से उन्नीस को घटा देंगे तो सी का हिस्सा कितना आ गया? चार। उसी प्रकार यहाँ से हम किसका निकाल सकते हैं? ए का। तो बी और सी ने मिल, मिलके किया है तो तेईस में से आठ माइनस किया तो पंद्रह। तो ए ने कितना भाग किया होगा? पंद्रह। अब रह गया बी। तो बी ने कितना किया बताओ। अगर बी का निकालना है तो टोटल कितने हिस्से बेटे? तेईस है। तेईस में से ए का हिस्सा घटा दो और सी का घटा दो, तो ए और सी का मिलके कितना हो गया? पंद्रह और चार उन्नीस। और तेईस में से ए और सी का माइनस कर दिया बेटे उन्नीस को, तो बी का हिस्सा भी कितना आ गया? चार। तो उस तेईस में से ए ने किया है पंद्रह भाग, बी ने किया है चार भाग और सी ने भी किया है चार भाग। पूरे काम के रुपए कितने हैं? पांच हजार सात सौ पचास। इसे भाग कर देंगे कितने से? तेईस से, टोटल से। किसका हिस्सा चाहिए? बी का। और बी की क्षमता कितनी आई? चार। तेईस से काट देंगे बेटे, तेईस दूनी छियालीस, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह, दो सौ पचास आएगा और चार से गुना करेंगे एक हजार रुपये आंसर होगा हमारा। फिर से बेटे कह रहा हूं, आपको दो कंडीशन दे रखी है तो आपको ध्यान रखना है जो फ्रैक्शन है नीचे वाली वैल्यू है वो टोटल वर्क को बता रही है और टोटल वर्क दोनों कंडीशन के लिए क्या रहेगा? सेम रहेगा। पहले आपको यही ध्यान रखना है क्या वो टोटल सेम आपको दे रखा है या नहीं दे रखा।
तो दोनों का टोटल सेम था, तो टोटल काम हो गया उन्नीस। उन्नीस में से सॉरी तेईस हो गया, तेईस में से उन्नीस तो किया है ए बी ने, तो कितना रह गया? चार। किसका हिस्सा होगा? होगा। फिर से टोटल तेईस है, तेईस में से आठ किसका है? बीसी का। तेईस में से आठ घटा दिया, ए का हो गया पंद्रह। अब मैंने ए और सी का घटा दिया तेईस में से, तो बी का भी कितना आ गया? चार आ जाएगा। तो टोटल रुपए को डिवाइड कर देंगे टोटल वर्क से, जो तेईस बन रहा था। एक यूनिट की वैल्यू ढाई सौ आई, बी का हिस्सा पूछा है और बी की वैल्यू क्या आ रही है? चार। तो चार से गुना कर देंगे, एक हजार रुपये बी का हिस्सा होगा। अगला क्वेश्चन बेटे, पी क्यू और आर को तेरह सौ पचास रुपए में किसी कार्य को करने के लिए लगाया गया। कि टोटल रुपए हैं तेरह सौ पचास। पी और क्यू मिलकर दो बटे तीन कार्य करते हैं तथा क्यू और आर मिलकर चार बटे पांच कार्य करते हैं, तो क्यू को कितने रुपए दिए गए? क्यू का हिस्सा बताना है। इसमें आपको ऑप्शन गिवन है। पहला ऑप्शन सात सौ पचास, दूसरा ऑप्शन छह सौ, तीसरा ऑप्शन छह सौ तीस और लास्ट ऑप्शन है आपका सात सौ। बड़े ध्यान से करना है क्वेश्चन। पी और क्यू मिलके कितना करते हैं? दो बटे तीन। अगली लाइन में क्यू और आर चार बटे पांच। फिर से बेटे टोटल वर्क की बात होगी तो टोटल वर्क क्या रहेगा? सेम रहेगा। अब यहाँ पर कितनी वैल्यू है? तीन, और यहाँ पर कितनी है? पांच। इसने टोटल वर्क को अलग अलग दर्शा के दिया है, तो हम इन दोनों को सेम कर देंगे। तो सेम करने के लिए तीन का और पांच का एलसीएम कॉमन टर्म क्या होगी? पंद्रह। तो इसको पंद्रह बनाने के लिए पांच से गुणा कर देंगे, बेटे कितना आएगा? दस के बटे में पंद्रह। वहां पर पांच से गुना है तो बेटे यहाँ पे कैसे कर देंगे? तीन से। कितना हो जाएगा? बारह बटे में पंद्रह। बेटे अपॉन की जो वैल्यू है वो टोटल वर्क को बता रही है और टोटल वर्क के दोनों कंडीशन में क्या रहेगा? सेम रहेगा।
तो टोटल वर्क दोनों जगह सेम कर दिया, पंद्रह पंद्रह। पंद्रह में से दस हिस्सा किसने किया है? पी और क्यू ने। बेटे आर का बताओ कितना बचेगा? पाँच बचेगा। पंद्रह में से दस माइनस। यहाँ पर क्यू और आर ने किया है तो पी का कितना होगा बेटे? तीन आएगा। पंद्रह में से बारह माइनस। तो आर ने पाँच किया, पी ने तीन किया, तो अब रह गया क्यू। तो क्यू का कितना आएगा? तो टोटल तो पंद्रह है, पंद्रह में से पी और आर का घटा दिया, पाँच और तीन आठ घटा दिया, तो पंद्रह में से बेटे आठ को घटा देंगे तो क्यू के हिस्से में कितना आएगा? सात आएगा। अब टोटल रुपए कितने हैं? तेरह सौ पचास रुपए। तो डिवाइड कर देंगे कितने से? पंद्रह से। हिस्सा निकालना है क्यू का, तो क्यू के साथ गुना कर देंगे सात से। पंद्रह से डिवाइड, पंद्रह नम्मा एक सौ पैंतीस, नौ सत्ते तिरसठ, तो छह सौ तीस रुपये हमारा क्या होगा यहाँ पे आंसर होगा। इट मीन्स सी ऑप्शन आपका सही होगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन बेटे, अगला क्वेश्चन बेटे चेंज हो गया है, ध्यान से पढ़ना है कि ए और बी मिलकर किसी कार्य को टी दिनों में पूरा करते हैं। यदि ए अकेला उस कार्य को टी प्लस तीन दिनों में पूरा करता है और बी अकेला उस कार्य को टी प्लस बारह दिन में पूरा करता है, तो टी का मान क्या होगा ये आपको बताना है। और टी को क्या माना गया है? ए और बी जो मिलके करते हैं उसका समय माना है कि ए और बी मिलकर कितने दिन में उसको पूरा करते हैं, उसको हमने टी से डिनोट किया है। ए अकेले को कितना समय लगता है? जितना दोनों को मिलके समय लगता है उससे तीन दिन ज्यादा लगता है। दोनों को मिलके कितना लगता है बेटे? तीन लग, सॉरी टी लगता है। प्लस का अर्थ क्या है? ज्यादा। तो ए अकेले को जितना समय दोनों को मिलके लगता है उससे तीन दिन ज्यादा लगता है। सेम उसी प्रकार बी को कितना समय लगता है? जितना दोनों को मिलके लगता है उससे बारह दिन ज्यादा लगते हैं। तो बताना है कि दोनों को मिलके कितना समय लगता है या फिर टी का मान क्या होगा।
तो बेटे इसको हम पहले बेसिक करा देते हैं कि किस तरीके से बन रहा है, उसके बाद इसका आपको शॉर्टकट बताएँगे कि कैसे करना है। बेटे ए अकेला करता है टी प्लस तीन में और बी अकेला करता है टी प्लस बारह में। तो बेटे काम की वैल्यू क्या होगी? दोनों का एलसीएम होगी टी प्लस के तीन और टी प्लस के बारह। ये हमारा वर्क रहेगा। डिवाइड करेंगे तो टी प्लस तीन कैंसिल हो जाएगा, बेटे टी प्लस में बारह आएगा। यहाँ पे टी प्लस बारह कैंसिल हो जाएगा तो टी प्लस में तीन आएगा। तो ए की क्षमता टी प्लस के बारह है और बी की क्षमता टी प्लस के तीन है। तो बेटे समय कैसे निकालते थे दोनों का? दोनों का समय निकालने के लिए पहले दोनों की क्षमता को प्लस किया जाता है। क्षमता को प्लस करेंगे दो टी प्लस में पंद्रह हो जाएगा। इसके बाद काम की वैल्यू जो है टी प्लस के तीन और टी प्लस के बारह कि काम को डिवाइड कर देते हैं किससे? क्षमता से। क्षमता कितनी है? दो टी प्लस में पंद्रह। और क्या निकल के आएगा ये? दोनों का समय निकल के आएगा बेटे, कि दोनों मिलकर कितने दिन में करेंगे? जो ये बन रहा है ये इतना टाइम हो गया, लेकिन इसने टाइम को माना है टी, क्योंकि इसने बताया है कि दोनों मिलके तो करते हैं तीन टी दिन में, तो इसका अर्थ ये हो गया इसकी जो वैल्यू निकल के आएगी वो क्या बनती है? टी बनती है। मल्टीप्लाई करेंगे बेटे तो ये आएगा टी का स्क्वायर प्लस में पंद्रह टी प्लस में छत्तीस, क्रॉस करेंगे दो टी स्क्वायर प्लस में पंद्रह टी हो जाएगा बेटे। यहाँ पर पंद्रह टी से पंद्रह टी कैंसिल हो जाएगा, टी स्क्वायर को इधर ले जाएँगे तो छत्तीस बराबर दो टी माइनस के एक टी, तो क्या बचेगा? टी का स्क्वायर, और स्क्वायर को हटाएँगे तो रूट आ जाएगा छत्तीस पे, तो कितना बनेगा? छह बनेगा। फिर टी की वैल्यू निकल के क्या आ जाएगी हमारी? छह। तो दोनों मिलके पूरा करेंगे उस काम को छह दिन में। ये तो हो गया टी का मान। अगर पूछ लेता है ए का, ए का क्या बनेगा?
छह जमा के तीन, क्योंकि ए का टाइम इसने डिनोट किया है टी प्लस के तीन, और टी की वैल्यू क्या आई थी? छह। तो ए का बनेगा छह प्लस के तीन नौ, और बी का कितना आएगा? छह प्लस के बारह, अठारह बनेगा। अकेले बी का अठारह, अकेले ए का नौ, और दोनों मिलकर करेंगे छह दिन में। बेटे ये इसका बेसिक कंसेप्ट है। अब लेकिन इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। अब इसका देखो शॉर्टकट कैसे करना है। पहले तो आपको क्या दे रखा है कि ए और बी मिलके करते हैं टी दिन में, अकेला ए करता है दोनों के समय से तीन दिन ज्यादा, और बी करता है दोनों के समय से बारह दिन ज्यादा। ए को कितना समय लगता है? तो बेटे ए को उतना समय लगता है जितने समय में दोनों मिलके करते हैं उससे तीन दिन ज्यादा। उसी प्रकार बी को उतना समय लगता है जितने में ये दोनों मिलके करते हैं उससे बारह दिन ज्यादा। तो यहाँ से हमें टी की वैल्यू निकालनी है, और टी का अर्थ क्या है कि ए और बी मिलके कितने समय में पूरा करते हैं। तो समय निकालने के लिए बेटे रूट आपको जो दिन अधिक दे रखे हैं प्लस तीन प्लस बारह, इनको इंटू में रख लो, तीन गुना के बारह कितना हो जाएगा? छत्तीस, और छत्तीस का रूट छह। बेटे दोनों मिलके पूरा कर देंगे उस काम को छह दिन में। अब टी का मान छह हो गया तो ए का मान छह प्लस तीन नौ हो जाएगा, बी का मान छह प्लस में बारह अठारह हो जाएगा। ठीक है, तो इसके लिए आपको लैंग्वेज का ध्यान रखना है कि जब भी अकेले ए का समय दोनों के समय से ज्यादा दे रखा हो, उसी प्रकार बी का समय दोनों के समय से ज्यादा दे रखा हो, तो दोनों के समय को निकालने के लिए क्या होगा, रूट मल्टीप्लाई में जो आपको टाइम दे रखा है उनकी मल्टीपल कर लेंगे, उसका रूट निकाल देंगे, तो दोनों के मिलके समय आपका आ जाएगा। तो ऑप्शन हमारा क्या होगा यहाँ पे, बी ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन देखो बेटे, सेम इसी प्रकार का है और अब आपको डायरेक्ट बना के करना होगा ये। ए और बी के एक साथ काम करने की तुलना में ए दस सही एक बटे आठ दिन अधिक लेता है। ए को कितना समय लगता है? दस सही एक बटे आठ अधिक, किससे? दोनों के समय से। अगली लाइन, जबकि ए और बी के एक साथ काम करने की तुलना में अकेले काम पूरा करने में बी को 12.5 दिन और लगते हैं, और लगने का अर्थ क्या है? अधिक लगते हैं। तो बी अकेले कितने समय में काम को पूरा कर सकता है? अब की बार आंसर आपको अकेले बी का निकालना है, ना कि दोनों का। जिसके ऑप्शन आपको गिवन है।
पहला ऑप्शन बेटे, बाईस सही एक बटे चार, चौबीस सही एक बटे दो, तेईस सही तीन बटे चार और इक्कीस सही एक बटे आठ। तो पहले हम निकालेंगे दोनों को मिलके कितना समय लगता है। क्या बताया था बेटे? सबसे पहले रूट बताया था। रूट के अंदर जो आपको टाइम दे रखा है, दस सही एक बटे आठ, कितना बनेगा ये? इक्यासी बटे में आठ आ जाएगा। दूसरा दे रखा है साढ़े बारह। साढ़े बारह को हम ऐसे लिख सकते हैं, बारह सही एक बटे दो तो कितना बनेगा? पच्चीस बटे में दो हो जाएगा। दस सही एक बटे आठ, इक्यासी बटे आठ हो गया, और साढ़े बारह कितना हो गया बेटे? पच्चीस बटे में दो। डिवाइड तो होगा नहीं, रूट निकाल देंगे। इक्यासी का नौ हो गया, पच्चीस का पांच हो गया, नीचे बनेगा बेटे आठ दूनी सोलह, सोलह का क्या हो जाएगा? चार। तो ये आएगा पैंतालीस बटे में चार। पैंतालीस बटे चार को क्या बोल सकते हैं हम? ग्यारह सही एक बटे चार दिन। तो ए और बी को मिलकर बेटे समय लगता है ग्यारह सही एक बटे चार दिन का। तो ये तो आया है दोनों का, लेकिन पूछा किसका है? बी का। और बी को समय कितना लगता है? बी को समय लगता है बेटे जितना दोनों को लगता है उससे साढ़े बारह, उससे साढ़े बारह दिन अधिक लगते हैं। तो ग्यारह सही एक बटे चार तो बेटे ये हो गया, और साढ़े बारह हो गए अधिक बेटे, ग्यारह और बारह तो तेईस तो ये हो गया हमारा, ग्यारह और बारह तेईस तो ये हो गया। अब रह गया एक बटे चार और एक बटे दो, इन दोनों को यदि हम जोड़ेंगे एक बटे चार और एक बटे दो को, ये बन के आएगा बेटे हमारा तीन बटे में चार, है ना। दोनों फ्रैक्शनों को जोड़ने पे क्या आएगा? तीन बटे चार। तो हमारा आंसर क्या बन जाएगा? तेईस सही तीन बटे चार दिन हमारा आंसर होगा, और यहाँ पर सी ऑप्शन हमारा सही रहेगा। क्लियर है? तो ध्यान रखना दोनों का समय ग्यारह सही एक बटे चार, पूछा है अकेले बी का, और अकेले बी को साढ़े बारह दिन अधिक लगते हैं दोनों के समय से। तो अधिक के लिए क्या कर देंगे? प्लस कर देंगे। ग्यारह सही एक बटे चार जमा में बारह सही एक बटे दो, ग्यारह बारह तेईस हो गया, एक बटे चार एक बटे दो को भी जोड़ लेंगे, जो हमारा कितना आएगा? तीन बटे चार हो जाएगा। तेईस सही तीन बटे चार हमारा आंसर होगा।
आगे क्वेश्चन बेटे, तो देखिए ये भी ऐसा ही क्वेश्चन है आपका, सेम प्रीवियस, कि दो कर्मचारी ए और बी एक काम को करने के लिए लगे हुए हैं। ए अकेला कार्य करते हुए कार्य को पूरा करने में दोनों द्वारा एक साथ कार्य करने की तुलना में आठ घंटे अधिक समय लगता है। बेटे ए को कितना समय लगता है? जितना दोनों को समय लगता है उससे आठ घंटे ज्यादा लगते हैं। सेम उसी प्रकार बी के बारे में बताया है कि बी को कितना समय लगता है, जितना दोनों को लगता है उससे साढ़े चार घंटे अधिक लगते हैं। तो बताना है वे एक साथ कार्य करने में कितना समय लेंगे। तो आपको ए प्लस बी का समय यहाँ पे निकालना होगा। बनाइए क्या बनेगा इसका आंसर। ऑप्शन है बेटे चार, छह, पांच या फिर सात। तो ए और बी का हम समय निकालने वाले हैं, तो क्या होगा रूट, तो दोनों से ए को अधिक लगता है आठ घंटे का समय, आठ गुना में साढ़े चार, साढ़े चार कितना होगा नौ बटे में दो, दो से डिवाइड चार, तो नौ चौक छत्तीस, और छत्तीस का रूट बेटे छह, तो दोनों को मिलके समय लगता है हमारा छह घंटे का। इट मीन्स आपका बी ऑप्शन सही होगा। अगर मैं एक ही बात करता हूं तो बताओ ए को क्या लगेगा, ए को कितना लगेगा बेटे, जितना दोनों को समय लगता है, दोनों को लगता है छह का, उससे आठ घंटे अधिक लगते हैं, तो छह जमा के आठ, ए को लगते हैं बेटे चौदह घंटे। अगर मैं बी की बात करता हूं तो छह जमा में साढ़े चार कितना हो जाएगा, छह और चार दस, साढ़े दस, ये बी का हो जाएगा। ये बी का है, ये ए का है और ये हमारा दोनों का है। तो आपको ध्यान रखना है कि किसका आंसर आपसे पूछा गया है, ए का पूछा, बी का पूछा या फिर दोनों का पूछा है। तो इसमें आपसे दोनों का पूछा है तो हमारा बी ऑप्शन सही होगा, छह घंटे में काम पूरा हो जाएगा। बेटे क्लास कंप्लीट है, टाइम एंड वर्क की ज्यादातर टॉपिक पूरा सा करा दिया है, थोड़ा बहुत बाकी है तो हम अगली वीडियो में और कराएंगे आपको। Thank you.